नमस्कार दोस्तों, ये जो Extension Board देख रहे हैं ये ख़राब हो चुका है, यानी कि इसमें 220 वोल्ट एसी सप्लाई नहीं आ रहा है। तो इसको कैसे ठीक करना है ये मैंने इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले तो दोस्तों इसका जो टू पिन है इसको मैंने हमारा जो घर का बोर्ड है उसमें लगा देता हूँ। तो ये देखिए इसमें लगा लिया हूँ और यहाँ पर हमारा स्विच ऑन है और यहाँ पर हमारा सप्लाई आ रहा है। मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ लाइन टेस्टर में। तो ये देख सकते हैं हमारा टेस्टर में लाइट जल रहा है, तो इसमें हमारा सप्लाई आ रहा है। और ये Extension Board में मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें देख सकते हैं हमारा कहीं से भी फेज का सप्लाई नहीं दिखा रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा फेज का जो सप्लाई है वो नहीं आ रहा है, जो कि हमारा इस स्विच से ऑपरेट होता है। ये स्विच को ऑन करने से फेज का जो सप्लाई होता है वो Extension Board में आता है। अगर स्विच को ऑफ करेंगे तो फेज का जो सप्लाई होगा वो Extension Board में नहीं आएगा। तो इस तरह से यहाँ पर ये Extension Board होता है। तो ये देखिए ये जो स्विच है इसको थोड़ा सा इस तरीके से दबाने से यहाँ पर हमारा Extension Board में लाइट जल रहा है। अभी मैंने इसको दबा के इस प्रकार से रखा हूँ और यहाँ पर फेज का सप्लाई चेक करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमारा फेज का सप्लाई आ रहा है। तो इसमें देखिए सभी में आ रहा है। यहाँ पर इसमें इस साइड से दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं ये वाला प्लग में नहीं आ रहा है, ये देखिए आ रहा है। तो इसका मतलब ये जो स्विच है इसमें ही हमारा दिक्कत है। तो चलिए इसको खोल के देखते हैं। तो खोलने के लिए सबसे पहले इसको इस तरीके से पलट देते हैं और इसका पीछे की साइड में आप लोग देख सकते हैं चार होल दिखाई दे रहा है और ये चारों होल में हमारा चार स्क्रू होता है। तो ये चारों स्क्रू को मैंने खोल लेता हूँ स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से। तो ये देखिए दोस्तों मैंने चारों स्क्रू को खोल लिया हूँ और इसको मैंने निकाल लेता हूँ। अभी और भी थोड़ा थोड़ा इनको लूज कर लेता हूँ स्क्रू को। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा निकल चुका है। तो ये जो स्क्रू वगैरह है इनको मैंने यहाँ से निकाल लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा मेन चीज़ है, इसमें ही हमारा काम है। देख सकते हैं इसका साइड में ये हमारा वायर भरा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आपका Extension Board ख़राब हुआ है सबसे पहले आपको वायर को चेक करना पड़ेगा, आपका वायर सही है या फिर ख़राब है। तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारा वायर है इनको मैंने निकाल लेता हूँ इससे सबसे पहले तो। तो इसमें ये काफ़ी ज़्यादा लपेटा गया है, बहुत ज़्यादा लंबा वायर है। ये दोस्तों एंकर कंपनी का Extension Board है, इसके ऊपर में लिखा हुआ था, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एंकर लिखा हुआ है। तो कोई भी कंपनी का Extension Board हो वो सब बिल्कुल नॉर्मल जैसा ही होता है, सबका जो कनेक्शन वगैरह होता है वो बिल्कुल सेम जैसा होता है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर ये जो प्लास्टिक होता है इसको निकालने के लिए ये वाला जो ब्लैक कलर का प्लास्टिक है, यहाँ पर एक स्क्रू है, यहाँ पर एक और यहाँ पर एक। तो ये तीनों स्क्रू को मैंने खोल के ये जो प्लास्टिक है इसको भी खोल लेता हूँ।
तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा निकल चुका है। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हमारा कनेक्शन दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। जो यहाँ पर देख सकते हैं स्विच के साथ में ये जो तार लगा हुआ है ये देख सकते हैं, ये तार हमारा निकल चुका है। तो यहाँ पर ये वायर कनेक्शन हमारा लूज है, आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो वायर होता है ना, ये टू पिन के साथ में ये जो वायर लगा हुआ है इसको ही चेक करना है। आपको क्या करना है, ये जो वायर को मल्टीमीटर से चेक करना है। अगर आपके पास में मल्टीमीटर नहीं है तो आप क्या करिए, सीधा इसको आपका घर का जो बोर्ड होता है उसमें लगाइए। और उसके बाद में आपका ये जो वायर है, ये जो वायर आप लोग देख सकते हैं, ये हमारा मेन वायर है। तो इस वायर में देखिए एक ब्लैक कलर का वायर है और एक हमारा रेड कलर का वायर है। ये दोनों तार के साथ में आपको लाइन टेस्टर को लगा के चेक करना है। तो देख सकते हैं ये रेड कलर का तार के साथ में लाइन टेस्टर को लगाने से हमारा लाइन टेस्टर में लाइट जल रहा है, तो इसका मतलब इसमें हमारा फेज सप्लाई आ रहा है। तो ये वाला तार हमारा सही है। अभी हम क्या करेंगे, ये जो टू पिन है इसको ऐसे लगाए थे, तो अभी हम इसको पलट के लगाएंगे कुछ इस तरीके से। और इसके बाद में ये जो ब्लैक वाला तार था इसमें पहले हमारा फेज सप्लाई नहीं आ रहा था, ये लाइन टेस्टर में लाइट नहीं जल रहा था। अभी हम चेक करेंगे तो देखिए इसमें हमारा फेज सप्लाई आ रहा है, ये लाइन टेस्टर में लाइट जल रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसका मतलब ये ब्लैक वाला तार भी हमारा सही है। तो इसी तरीके से ये दोनों तार को चेक कर सकते हो अगर आपके पास में मल्टीमीटर नहीं है। अगर मल्टीमीटर है तो बहुत ही आसानी से चेक हो जाएगा। मल्टीमीटर को क्या करना है, ये जो बजर वाला मोड है इसमें लगाना है और इसके बाद में मल्टीमीटर को ऐसे मैंने रख देता हूँ। और यहाँ पर क्या करना है, ये जो दोनों पिन है सबसे पहले दोनों पिन में लगाना है दोनों प्रोब को। तो यहाँ पर कोई भी वैल्यू या फिर कोई भी साउंड नहीं आना चाहिए मल्टीमीटर से। देखिए कोई भी साउंड और कोई भी वैल्यू नहीं आ रहा है। अगर यहाँ पर साउंड आता है तो इसका मतलब आपका जो ये दोनों पिन है या फिर ये जो दोनों तार है ये कहीं से शॉर्टिंग है, कहीं से आपस में मिला हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर साउंड आ रहा है। तो उस उस टाइम में आपको क्या करना है, ये टू पिन को चेक करना है, वायर को चेक करना है और ये कनेक्शन को देखना है। कहीं अगर शॉर्टिंग होगा तो उसको सही करना है। और इसके बाद में क्या करना है, एक पिन के साथ में आप ये प्रोब को लगाइए और ये जो हमारा रेड कलर का और ब्लैक कलर का दोनों तार है इनके साथ में लगाइए। तो ये देखिए इसके साथ में लगाने से हमारा कंटिन्यूटी आ रहा है, तो इसका मतलब ये वाला तार हमारा इस पिन के साथ में कनेक्ट है। और इसके बाद में दूसरे पिन के साथ में लगाइए और ये जो ब्लैक वाला वायर है ये हमारा बचा हुआ है, इसके साथ में लगाइए। तो इसमें देखिए थोड़ा सा कार्बन हुआ है, इसीलिए यहाँ पर कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है, तो इसको साफ करके लगाना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा कंटिन्यूटी आ रहा है, साउंड आ रहा है, तो इसका मतलब ये वाला पिन हमारा ये जो ब्लैक कलर का तार है इसके साथ में कनेक्ट है। तो इसी तरीके से मल्टीमीटर से ये जो हमारा वायर टू पिन और ये जो हमारा कनेक्शन है इसको चेक कर सकते हो। और यहाँ पर कनेक्शन दोस्तों बहुत ही सिंपल है।
आप लोग देख सकते हैं ये जो फेज़ का वायर है, ये जो रेड कलर का वायर हमारा हर बार फेज़ के लिए होता है। तो इसको क्या किया गया है, यहाँ पर स्विच में दिया गया है और स्विच के साथ में आप लोग देख सकते हैं एक इंडिकेटर लगा हुआ है। आप लोग देख सकते हैं एलईडी इंडिकेटर, यहाँ पर एक रजिस्टर लगा हुआ है और यहाँ पर एक एलईडी लगा हुआ है। तो ये जो हमारा स्विच के साथ में फेज़ वाला वायर कनेक्ट है, जब हम स्विच को ऑन करते हैं तो हमारा जो फेज़ का सप्लाई होता है वो आता है यहाँ पर बोर्ड में, नहीं तो हमारा फेज़ का सप्लाई नहीं आता है। और न्यूट्रल वाला वायर हमारा सभी पिन के साथ में डायरेक्ट कनेक्ट है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं घर में जैसे हमारा टू पिन होता है, ये जो सॉकेट होता है ना, इसका वायरिंग जैसे होता है, इसका वायरिंग भी बिल्कुल वैसे है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट कर देंगे। ये जो स्विच है दोस्तों, ये हमारा ख़राब हो चुका है, तो इसको डायरेक्ट कर देते हैं और डायरेक्ट करने से ये हमारा अच्छे से काम करेगा। ये जो स्विच है दोस्तों, ये हमारा फिटिंग स्विच है, यानी कि ये Extension Board के साथ में लगा हुआ है पहले से। तो यहाँ पर हम कोई भी स्विच का जुगाड़ नहीं कर सकते हैं और यहाँ पर डायरेक्ट करने से भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इस पॉइंट के साथ में हमारा ये रेड कलर का वायर लगा हुआ था, इसको हम ये स्विच का ये वाला पॉइंट के साथ में लगा देंगे डायरेक्ट ही। तो देखिए दोस्तों, अभी मैंने यहाँ पर वायर को इस पॉइंट में घुसा लिया हूँ, ये जो हमारा स्विच का इस वाले पिन में। तो अभी मैंने इसका स्क्रू को टाइट कर लेता हूँ और ये देखिए ये स्क्रू हमारा टाइट हो चुका है। और इसके बाद में ये जो हमारा टू पिन है, इसको मैंने हमारा घर का बोर्ड में लगा देता हूँ। और ये देखिए हमारा जो एलईडी है ये हमारा जल रहा है। तो यहाँ पर हमारा लाइन आ चुका है। यहाँ पर मैं टेस्टर से दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं हमारा टेस्टर में लाइट जल रहा है। तो इसका मतलब ये Extension Board हमारा सही हो चुका है। और ये जो स्विच है दोस्तों, इसके साथ में अभी हमारा कोई भी मतलब नहीं है। इसको देखिए, इसको बंद करने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और ऑन करने से भी कोई दोस्तों फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये हमारा Extension Board डायरेक्ट हो चुका है, यहाँ पर डायरेक्ट सप्लाई आ चुका है। तो इस तरीके से इसको हमें रिपेयर करना है। तो चलिए दोस्तों, अभी ये हमारा ठीक हो चुका है और इसको जैसे निकाला था वैसे फिटिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले ये जो प्लास्टिक का चीज़ है इसको हमें लगाना है। तो इसको सही से सेटिंग करके बैठा देते हैं और इसके बाद में यहाँ पर जो स्क्रू है इनको टाइट कर लेते हैं। तो ये दोस्तों हमारा हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं ये फिटिंग बढ़िया से हो चुका है। और इसके बाद में क्या करेंगे, ये जो वायर है इसको हम अच्छे से यहाँ पर इसके ऊपर में लपेटेंगे। तो ये देखिए ये हमारा हो चुका है। और इसके बाद में दोस्तों ये जो इसका कवर है इसमें हम इसको लगा देते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर रह जाएगा। और इसके बाद में यहाँ पर इसका कटिंग है ये वायर निकालने के लिए, तो यहाँ पर इसको निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा सेट में आ चुका है और यहाँ पर मैंने चारों स्क्रू को जल्दी से टाइट कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी हमारा ये Extension Board बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अभी मैंने क्या करता हूँ, इसको फिर से हमारा जो घर का बोर्ड है इसमें लगा देता हूँ। और ये देखिए लगाते ही हमारा एलईडी जल रहा है, आप लोग देख सकते हैं। अभी मैंने इसको निकाल लेता हूँ और ये लगा देता हूँ। ये देख सकते हैं इसमें हमारा जो लाइन नहीं आ रहा था वो आ चुका है। अभी मैंने टेस्टर से और एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए हमारा टेस्टर में करंट आ रहा है, इस तरफ नहीं आएगा क्योंकि ये हमारा न्यूट्रल का है और ये हमारा फेज का है। फेज में ही हमारा टेस्टर में करंट दिखाएगा, यानी कि लाइट जलेगा। तो ये देखिए इसमें आ रहा है लाइट, इसमें नहीं आएगा क्योंकि ये हमारा न्यूट्रल का है। तो इसमें आ रहा है, ये देखिए दोनों में आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा पिन थोड़ा सा ढीला हुआ है दोस्तों, इसको अच्छे से टाइटली इसके अंदर में डालता हूँ और इसके बाद में देखते हैं। ये देखिए ये नहीं आ रहा है, अब नहीं आएगा। अब सिर्फ एक तरफ ही हमारा टेस्टर में करंट दिखाएगा, आप लोग देख सकते हैं। इसमें देखिए इस तरफ में दिखाता है और इस तरफ में नहीं दिखाएगा। तो जिस तरफ नहीं दिखाएगा लाइट आपका टेस्टर में, वो वाला साइड आपका न्यूट्रल का है, और जिस तरफ में आपका टेस्टर में लाइट दिखाता है वो वाला साइड आपका जो फेज सप्लाई का है। तो ऐसे आपको पता चल जाता है। तो ये जो टू पिन है दोस्तों, ये थोड़ा सा ढीला हुआ था, इसीलिए हमारा दोनों साइड में टेस्टर में करंट आ रहा था। अभी देखिए सिर्फ एक ही साइड में हमारा करंट आ रहा है। एक ही साइड में अगर करंट आता है तो हमारा सही है, अगर दोनों साइड में करंट आता है तो भी हमारा Extension Board ख़राब है। तो आपको अच्छे से चेक करना है। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।